एक बरिखा पराड़ी है बेगुसराई जीने से जहां मकई के खेट से एक 20 वर्षिय यूपती का शब बरामत किया गया है सब बरामत करने के पस्चात इलाके में संसनी फैल चुकी है घटना बेगुसराई डंडारी थाना छेट के राजोपुर गाउं की है चातरा की पहचान राजोपुर गाउनीबाथ दिये की चातरा अनुकुमारी के रूपी की गई गोली मारकर पश्ची हत्या कर दी गई चाटरा कल साम से ही लापता थी और आज सुबा उसका सब मकई की खेट से पुलिष ने बरामत गया है इस संबन्द में मुख्याले DSP ने बताया कि छात्रा कर्श्वम मकई की खेट से बडामत किया गया, गोली मार कर हत्या की गई, उन्हें शभी बुंद्गों पर जाच कर रही है, साथ ही परिजनों ने पिता एवं फुत्र को नामजद आरोपी बताया है, विटो इस बिहार के आए, कुछ ना मिली की लड़की घर पे नहीं मिल रही है, आम लोग अपने अस्तर से गरामी अस्तर पे खुण चांच परताल किये, कोजविन किये, लेकिन कहीं मिली नहीं, लेकिन आज तरके सुबह ही उनके पिता जी अपना उनका डेरा है, घर से पूरव साइड में, और अब पर्सासन को प्रसासन अपना वहां पर आई, अपना अपना अफार किया, जो भी हमोनी परकिटिया थी, प्रश्चाइट का है वार नमर एक मिर्तक परजन का नाम है भूसन महत्व। नड़की का नाम है अनुक मारी वीय की पढ़ाई की हुई है फुलीस पोर्स ने उसका एक्जाम भी दिया था उन्होंने इसके बाद अभी उतका मेरिज होने बला था कि इस तरवरी को और सब साध लोगों को अधर था खगरिया के साड़ है नजन करनी है वेल्दोर कंड में हम लोगों को इतना पता था कि साधी है और जब से यह घटना हम लोगों सुने है दूद लाने के लिए गई थी उसकी मा भूली कि हम आ रहे हैं हम हमें दो मिनट में उसके बाद उसका पता को चला कि गई वहां पर लास बढ़ा हुआ है लड़की का नाव हो अन्नु कुमार है लगवा उसका अभी सिकी साल होगा है पिता जी का नाम हुशन महत्यों आज सुबह दंडारी थाना अंतरगत राजवपुर गाउं में एक यूपती की लासुन मिली है जिसमें उसके फिता के द्वारा एक आविधन लिखती ताविधन दिया गया है कि उसकी बच्ची साथ तारीकों संधिया साथ वजे से ही भर से लापता थी इस संदर में अवन junk जैसा निसान पाया गया है दो वैक्ति पर नामजद्व प्राथमिकी की गई है इप्रासंजिकी में इस बात का उल्यकि किया गया है कि राहुल कुमार थे शरमनुश कुमार चौदरी के साथ उसका प्रेम शम्बंद था और रत्मिकी में दुसकर्म की भी बात का उलेख किया गया है शब को पोस्ट मार्टम के लिए भीज़ दिया गया है आगे कानुशन दान चाहिए